Hello everyone, welcome to our channel V School for English Studies. तो आज मैं आपके साथ speaking मॉड्यूल के बारे में डिस्कस करूंगी। speaking मॉड्यूल एक ऐसा मॉड्यूल है जिसको स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं और speaking में से ही स्कोर कम आ जाता है। तो आज मैं आपको speaking की कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगी जो अच्छा बैंड स्कोर लाने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उन फैक्टर्स को कैसे कवर करना है उनकी टेक्निक्स भी आपको साथ में बताऊंगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो बढ़ते हैं वीडियो की ओर। पहली तीन चीज़ें जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं वो हैं, देखिए सबसे पहले आ गया हमारा कॉन्फिडेंस। आप चाहे गलत बोल रहे हैं चाहे सही बोल रहे हैं, there should be a confidence in yourself. आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हाँ मैं सही बोल रही हूँ। Okay, next is expressions. Expressions matter a lot. आपके वर्ड्स हैं वो आपकी आईज़ के साथ मैच करने चाहिए। अगर आप कुछ हैप्पी वाला बोल रहे हैं तो आप, आपके फेस पर स्माइल होनी चाहिए। अगर आप कुछ सैड वाला बोल रहे हैं आपका फेस थोड़ा डिसअपॉइंटेड लगना चाहिए। अगर आप कुछ सोच रहे हैं तो वेल I think that कुछ ऐसा आपका फेस होना चाहिए। आई कॉन्टैक्ट, आई कॉन्टैक्ट एक मेजर पोर्शन है हमारी speaking का। अगर आपका आई कॉन्टैक्ट नहीं होगा एग्जामिनर के साथ, एग्जामिनर को ऐसा लगेगा कि स्टूडेंट को कुछ भी नहीं आता। कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, speaking देते हुए इधर उधर देखते हैं या फिर नोटबुक में ध्यान रखते हैं जिन पर क्यूज़ लिखे होते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, आई कॉन्टैक्ट आपको मेंटेन करना है। तीनों चीज़ों को पाने के लिए आपको क्या चाहिए, मिरर टॉक। मिरर टॉक एक ऐसी चीज़ है जिससे आपकी ये तीनों चीज़ें इम्प्रूव हो जाएंगी, कॉन्फिडेंस आ जाएगा, एक्सप्रेशंस आपके अच्छे हो जाएंगे, आई कॉन्टैक्ट आप मेंटेन रखेंगे, मिरर के साथ बातें करें। आप इंस्टीट्यूट में पढ़कर जाते हो, speaking देकर जाते हो, घर पे जाकर मिरर के आगे खड़े होकर आपको बोलना है, उसके साथ आपके एक्सप्रेशंस बिल्डअप होंगे, बहुत ज़्यादा आपकी फ्लोरिश हो जाएगी speaking. Mirror talk is the technique जिससे आप कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर सकते हैं, अपने एक्सप्रेशन सही कर सकते हैं और आई कॉन्टैक्ट बना सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है आपकी फ्लुएंसी। फ्लुएंसी को अगर मैं बिल्कुल इजी वर्ड्स में बोलूँ तो वो है बिल्कुल आराम से आपको बोलना है, पॉजेज नहीं लेने हैं। पॉजेज जैसे कुछ बच्चे करते हैं, अ, उम, उम, ऐसे तीन चार सेकंड का पॉज ले लेते हैं। एक दो सेकंड का पॉज नेचुरल होता है, अच्छा लगता है, बट फ्लुएंसी मेंटेन करनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर फ्लुएंसी मेंटेन नहीं होगी तो क्या होगा, ग्रामर मिस्टेक्स ज़्यादा विजिबल होंगी। ग्रामर मिस्टेक्स को हमें अवॉइड करना है और फ्लुएंसी मेंटेन करने का इससे अच्छा कोई तरीका नहीं हो सकता जो मैं आपको बताने वाली हूँ, which is record your voice.
आपको अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करना है। जब आप इंस्टीट्यूट्स में अपना क्यू कार्ड सुनाते हैं अपने टीचर्स को, तो आपको अपने फ़ोन को रिकॉर्डर मोड पे लगा लेना है, फिर अपनी वॉइस रिकॉर्ड करनी है और उसको जाके घर पर सेल्फ एनालिसिस करना है। सेल्फ एनालिसिस से मतलब आप क्या समझते हैं? Is the important key to success. अपनी गलतियों को खुद पहचानिए। जब आप रिकॉर्डिंग सुनेंगे तो आपको पता लग जाएगा यहाँ पर मेरी ये गलती थी, ये पास्ट में था बट मैंने प्रेजेंट में बोल दिया, ये फ्यूचर में था बट मैंने प्रेजेंट में बोल दिया। तो इससे आपको आपकी गलतियाँ पता लगेंगी जो आप, जो आपको एक टीचर भी नहीं बता सकता। जितना आप सेल्फ एनालाइज करेंगे उतनी जल्दी, उतने कम टाइम पीरियड में आपका speaking का स्कोर है वो अच्छा आने लगेगा और आप रियल एग्ज़ाम में speaking का अच्छा बैंड स्कोर ले सकते हैं। तो ये थे हमारे तीन point, mirror talk, self analysis, record your voice. इन तीनों चीज़ों को करके आपकी speaking बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाएगी। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की ओर जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एक ये प्लस पॉइंट होता है आपकी speaking में, which is the natural speaking. अच्छा, तो नेचुरल speaking कैसे आएगी? नेचुरल speaking क्या होती है? अंदर से निकलती है। आप हिंदी बोलते हो, पंजाबी बोलते हो, आपके अंदर से निकलती है, आपको सोचने का इतना टाइम नहीं लगता कि आगे मैं क्या बोलूं। बट जब आप इंग्लिश बोलते हैं तो आपको सोचना पड़ता है। तो नेचुरल अपनी speaking को कैसे रखें, तो, तो इसके लिए कुछ तीन चार पॉइंट्स हैं वो मैं आपको बताती हूँ। फर्स्ट देखिए, डोंट लर्न द आंसर्स. अच्छा, तो कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, आंसर्स को लर्न करते हैं, एक दिन पहले क्यू कार्ड को प्रिपेयर करके आते हैं, फिर सुनाते हैं आकर। ऐसे आपको नहीं करना है। आपको एक पूरे पेज पर क्यू कार्ड नहीं लिखना, उसे नहीं पढ़ना, सिर्फ मेन मेन टॉपिक्स लिखने हैं, मेन मेन पॉइंट्स लिखने हैं, आंसर्स को लर्न नहीं करना, ठीक है। लर्न नहीं करेंगे तो वो नेचुरल speaking बन जाएगी धीरे धीरे। सेकेंड देखिए, स्पीक विद फ्रेंड्स। हमारे फ्रेंड्स के साथ बात करते हैं ना, कोई हेजिटेशन नहीं होती, और एग्जामिनर के आगे बैठकर हेजिटेशन होने लग जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हम फ्रेंड्स के साथ ना बिल्कुल ओपन होते हैं, उनके साथ कोई भी बात कर सकते हैं। तो अपने फ्रेंड्स के साथ ही इंग्लिश बोलनी स्टार्ट कर दीजिए। तो अपने फ्रेंड्स के साथ कुछ टाइम के लिए एक दिन में speaking, अ, इंग्लिश speaking करना स्टार्ट करें। सिर्फ इंग्लिश बोलें जब तक आप आइल्स प्रिपेयर कर रहे हैं। थर्ड देखिए, treat examiner, examiner as your friend और रिलेटिव।
ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप ये पॉइंट फॉलो करेंगे ना तो डेफिनेटली आपकी speaking है जो नेचुरल हो जाएगी। आपके सामने एग्जामिनर बैठा है, उसको ना एज अ फ्रेंड ट्रीट करें, ऐसा मत ट्रीट करो कि मेरा एग्ज़ाम हो रहा है। बिल्कुल नेचुरल रहें, नर्वसनेस नहीं करनी है आपको, शाय नहीं होना है बिल्कुल भी, बिल्कुल नेचुरल रहें। जी हाँ, ये एज अ फ्रेंड है मेरा, इमेजिन करो कि ये मेरा फ्रेंड है और कुछ भी नहीं करना है आपको, तो उससे आपकी speaking बहुत नेचुरल हो जाएगी। Watch English movies, web series, listen English songs. तो ये ना एक प्लस पॉइंट है नेचुरल speaking करने का। जब आप इंग्लिश मूवीज़ सुनते हैं, इंग्लिश आप सॉन्ग्स सुनते हैं, वेब सीरीज़ देखते हैं, उससे आपको एक तो नेचुरल वोकैब पता लगती है कि हमारी नेचुरल इनफॉर्मल लैंग्वेज में हम कैसे एक दूसरे से बात कर, बात करते हैं। बिल्कुल शाय नहीं होते, नर्वसनेस नहीं होती है। जब आप फॉरेनर्स को एक दूसरे के साथ बात करते सुनेंगे ना मूवीज़ में, वेब सीरीज़ में, सॉन्ग्स में, वीडियोज़ देखेंगे आप, तो उससे ना आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज़ होगा। कॉन्फिडेंस इंक्रीज़ होगा, कैसे होगा? क्योंकि आपको वोकैब के अच्छे अच्छे वर्ड्स मिल जाएंगे। अच्छा, तो आप ये चीज़ सोचकर एग्ज़ाम देने बिल्कुल मत जाना कि आपको सब कुछ पीडीएफ में से ही पूछा जाएगा। Intro, cue card and even follow up भी बाहर से पूछ सकते हैं वो। PDF is just an pattern कि आपको कैसे कंटिन्यू करना है, speaking कैसे बोलनी है, आपको क्यू कार्ड कैसे प्रिपेयर करना है। तो जो मैंने आज आपको पॉइंट्स बताए हैं वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं, आप इनको यूज़ करें। मैं आगे आगे आपके लिए और भी speaking रिलेटेड वीडियोस लेकर आऊँगी, तो फटाफट जाके वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें और इस टेक्निक को ज़रूर आप फॉलो करें जिससे आपको हंड्रेड परसेंट यूज़फुल रिजल्ट मिलेंगे। आप इन टेक्निक्स को यूज़ करके सेवन प्लस बैंड ऑफकोर्स ले सकते हैं, बिल्कुल ईजिली ले सकते हैं, क्योंकि natural speaking, confidence, expression, eye contact, fluency, ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपके छोटे-छोटे मिक्स मिस्टेक्स को हाइड कर देती हैं। जब हमारी छोटी-छोटी मिस्टेक्स हाइड हो जाएंगी तो आपकी speaking ऑब्वियसली अच्छी हो जाएगी। हाँ, थैंक यू सो मच। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे।